नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sapnas home schooling यह चैनल में। और आज हम आठवीं कक्षा हिंदी का तीसरा पार्ट lakadhara aur van के प्रश्नोत्तर यहाँ पर लिखने वाले हैं। अगर आप नए हो इस चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे वीडियोस आपके मोबाइल पर सबसे पहले आए। मेरा नाम है सपना टीचर और मैं पुणे जिले से हूँ। आप कहाँ से हमारा वीडियो देख रहे हैं आप हमें ज़रूर बताइएगा, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। मौलिक सृजन में पहला प्रश्न है, प्रकृति हमारी गुरु विषय पर अपने विचार लिखो। उत्तर है, प्रकृति में जल, जंगल, जमीन, नदी, सागर, पहाड़ आदि का अंतर्भाव होता है। प्रकृति अपने अनंत हाथों से मनुष्य को अपना सर्वस्व देती रहती है। प्रकृति माता की तरह मनुष्य का ख्याल रखती है। वह मनुष्य की सहचरी, सहगामिनी है। प्रकृति मनुष्य के दिमाग, शरीर व आत्मा को ऊर्जायुक्त बनाती है। प्रकृति की गोद में विचरण करने से हमारा मन स्वस्थ हो जाता है। प्रकृति हमें प्रेरणा देती है। प्रकृति के सानिध्य में रहने के कारण तपस्वी वेदों की रचना कर सके। रामायण जैसे महाकाव्य का जन्म भी प्रकृति के सानिध्य में ही हुआ है। प्रकृति न ही महान शास्त्रज्ञ न्यूटन को गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत की खोज करने के लिए प्रेरणा दी थी। महाकवि रविन्द्रनाथ टैगोर को काव्य रचना करने की प्रेरणा प्रकृति ने ही की थी। प्रकृति के सानिध्य में रहने के कारण तपस्वी वेदों की रचना कर सके। मानव को प्रकृति के माध्यम से ही सत्यम शिवम सुंदरम का एहसास होता है। प्रकृति मनुष्य का मार्गदर्शन करती है, इसलिए प्रकृति को हमारी गुरु कहा जाता है। सूचना के अनुसार कृतियां कीजिए। कुल्हाड़ी पानी में गिरने के कारण खड़ी हुई समस्याएं। तैरना न आने के कारण कुल्हाड़ी बाहर कैसे निकालेगा? अब पेड़ कैसे काट सकता है? आज वह क्या बेचेगा? आज उसके बच्चे क्या खाएंगे? संक्षेप में उत्तर लिखो। एक है पेड़ द्वारा दिया गया संदेश, कभी हरा भरा पेड़ मत काटो, उन्हें अपने बच्चों के समान पालो। दो, भगवान की शर्त, लकड़हारा हरे भरे पेड़ नहीं काटेगा, वह लालच में पड़कर जरूर से अधिक सूखी लकड़ी नहीं कटेगा। तीन, पेड़ों के उपयोग, शुद्ध हवा, पानी और भोजन प्रदान करना। चार, पेड़ों की कटाई के दुष्परिणाम, पेड़ों की कटाई करने से वर्षा नहीं आएगी, वन्य जीवों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा, मनुष्य को शुद्ध हवा नहीं मिलेगी, मनुष्य का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। कृति पूर्ण करो। पाठ में प्रयुक्त धातुओं के नाम सोना, चांदी। भाषा बिंदु में प्रश्न है, निम्न वृत्त दिए गए संज्ञा तथा विशेषण शब्दों को छांटकर तालिका में उचित स्थानों पर उनके भेद सहित लिखो। उत्तर है, नदी भेद है जातिवाचक संज्ञा, पहाड़ी गुणवाचक विशेषण, सीता व्यक्तिवाचक संज्ञा, वह लकड़हरा सर्वनामिक विशेषण, पानी द्रव्यवाचक संज्ञा, चार किलो परिमाणवाचक विशेषण, गरीबी भाववाचक संज्ञा, दस निश्चित संख्यावाचक विशेषण, ईमानदारी भाववाचक संज्ञा, पालक जातिवाचक संज्ञा, गंगा व्यक्तिवाचक संज्ञा, चांदी द्रव्यवाचक संज्ञा, सभा समूहवाचक संज्ञा, कोई अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण और धनी गुणवाचक विशेषण।
प्रश्न है, पाठ में प्रयुक्त कारक विभक्तियां ढूंढकर उनका वाक्य में प्रयोग करो। ने समीर ने आदित्य से पुस्तक ली। विजय को घर जाना है। बालक कलम से दिखता है। मैंने उसके लिए खिलौने लाए। वह अजय का बेटा है। वह सीता की बेटी है। वह किसान के बेटे है। टोकरी में फल है। दरवाजे पर कोई तो आया है। उपयोजित लेखन में प्रश्न है, किसी मराठी निमंत्रण पत्रिका का रोमन अंग्रेजी में लिप्यंतर करो। उत्तर है, श्री टिळक मार्ग महाराष्ट्र साहित्य परिषदेच्या शेजारी आम्ही एक छोटे कार्यालय उभारले आहे. या कार्यालयाच्या वास्तुशांतीचा समारंभ दहा डिसेंबर रोजी करण्याचे योजिले. तरी आपण या दिवशी सायंकाळी चार ते सात या वेळात येऊन नव्या कार्यालयास भेट द्यावी व तीर्थप्रसाद घेऊन जावे अशी आमची आग्रहाची विनंती आहे. नव्या कार्यालयाचा पत्ता खाली दिला आहे, कळावे. पत्ता एक्स वाय झेड इमारत, गांधी मार्ग, यशवंतनगर, पुणे. आपला रवींद्र पाटिल. श्री तिलक मार्ग महाराष्ट्र साहित्य परिषद शेजारी, ये रोमन में है। मैंने समझा, क्या समझा आपने? तो पेड़ हमारे जीवनदाता है, हमें इनसे हमें बहुत सारे फायदे हैं। हमारा जीवन इन्हीं पर अवलंबित है। ये हमें अपना सब कुछ देते हैं और बदले में हमसे कुछ नहीं मांगते। अतः हमें इनकी रक्षा करने में अपना योगदान देना चाहिए तथा अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए। स्वयं अध्ययन, किसानों के सामने आने वाली समस्याओं की जानकारी प्राप्त करके उन समस्याओं को दूर करने हेतु चर्चा करो। भारत में कृषि किसानों की हालत दिनों दिन खराब होती जा रही है। परिणाम स्वरूप अनेक किसान आत्महत्या तक करने को मजबूर हो रहे हैं। भारत में आज भी अधिकतर लोग कृषि पर निर्भर है और वो ले लोग अनेक समस्याओं से जूझते हुए अपना और पूरे देश का पेट भर रहे हैं। भारत सरकार काफ़ी पैसा कृषि के संबंधित सरकारी केंद्रों के संचालन में लगाती है, लेकिन इसका अधिक लाभ किसानों को नहीं मिल पा रहा। इसका मुख्य कारण भ्रष्टाचार है। इन केंद्रों के अफसर किसानों की समस्याएं दूर करने के बजाय उन पैसों का उपयोग अपने निजी कार्यों के लिए करते हैं। भारत में आज अधिकतर किसान अशिक्षित है, जिसके कारण वे अधिक ब्याज दरों पर बड़े बड़े साहूकारों से कर्ज लेते हैं। जीवन भर उस कर्ज के बोझ तले दबे रहते हैं। अंततः उन्हें मजबूरन अपनी जमीन या तो साहूकार को देनी पड़ती है या मजबूरन आत्महत्या कर लेते हैं। किसानों की समस्याओं को दूर करने के लिए सबसे पहले भारतीय सरकार को किसानों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध करानी चाहिए ताकि वे कर्ज लेते समय लिखा पढ़ी कर सके। किसानों को सरकारी योजनाओं का पूरा लाभ मिले, यह सुनिश्चित करना चाहिए।
किसानों को कर्ज देने वाली बैंकों की जानकारी किसानों तक पहुंचानी चाहिए ताकि वे कम ब्याज दरों पर कर्ज लेकर कृषि कर सके। लघु उद्योगों के बारे में किसानों को जागरूक करना चाहिए। भारत में बहुत से ऐसे लघु उद्योग हैं जो किसान आसानी से अपने घर में चला सकते हैं। इससे उनको आर्थिक सहायता प्राप्त हो सकेगी। किसानों द्वारा उगाए गए अन्न की सही कीमत उन्हें मिले, यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए। किसान हमारे अन्नदाता है, ये हमें जीवन दान देते हैं, तो हमारा भी कर्तव्य है कि हम इनके जीवन के बारे में सोचें। धन्यवाद दोस्तों, जो आप सभी हमें बहुत सहायता करती है इसके लिए। और यह वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस वीडियो से फ़ायदा हो सके। और हम अगले वीडियो में मिलेंगे, जो वीडियो कौन सा होना चाहिए आप हमें बता सकते हैं।